फ्रेंड्स, क्विक गणित में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम लोग Plus Minus का कॉन्सेप्ट देखेंगे कि Plus Minus हम लोग कैसे करते हैं। जैसे अगर लिखा हुआ है minus five plus four equals to होता है minus one, minus two minus two equals to होता है minus four, minus one plus two अगर बोले तो होता है वन, और वन माइनस टू अगर बोले तो होता है माइनस वन। तो बच्चा ऐसे याद रखता है कि Minus Minus प्लस और Plus Minus Minus, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। यहाँ देखिए minus one plus two, minus plus minus होना चाहिए, लेकिन क्या हुआ है प्लस वन। यहाँ पे क्या है Plus Minus, ये भी यहाँ पे Plus Minus एक बार माइनस है और Plus Minus एक बार प्लस है। तो ऐसे नहीं होता है। कैसे होता है, मेरा ट्रिक को ध्यान से समझिए, बहुत ही अच्छे से समझ में आएगा। कोई भी क्वेश्चन Plus Minus का कभी भी दिक्कत नहीं होगा अगर इस चीज़ को समझ लिए। क्या है, हमको एक चीज़ याद रखना है कि सेम साइन, सेम साइन में हमेशा हम लोग क्या करते हैं, ऐड करते हैं, और डिफरेंट साइन, डिफरेंट साइन में हमेशा हम लोग सब्ट्रैक्ट करते हैं। क्या करते हैं, सब्ट्रैक्ट करते हैं। और जो साइन होता है आंसर का, वो हमेशा बड़ा वाला नंबर का होता है, याद रखना, बड़ा वाला नंबर का साइन होता है आंसर का साइन। ठीक है, अब समझिए ध्यान से। अगर ये तीन पॉइंट हम ध्यान रखेंगे तो Plus Minus में कभी भी किसी भी क्वेश्चन में कितना भी बड़ा क्वेश्चन हो गलत नहीं होगा। क्या पहला है कि सेम साइन में हमेशा ऐड करेंगे। सेम साइन का मतलब Plus Plus प्लस हो, Minus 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 हो, यानी कि सारे सेम साइन हो। डिफरेंट साइन में हमेशा सब्ट्रैक्ट करेंगे और आंसर का जो साइन होगा वो हमेशा बड़े वाले नंबर का जो साइन होगा वो होगा। इसको समझने के लिए कुछ क्वेश्चंस लेते हैं। देखिए, जैसे यहाँ पे लिखा है minus two minus one minus four minus three, और यहाँ पे लिखा है two plus one plus three plus four. इन सभी में देखिए कि सभी का साइन सेम है, Minus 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 Minus. तो अगर सभी नंबर का साइन सेम है तो उसमें क्या करते हैं, सेम साइन में हम ऐड कर देते हैं। तो क्या करना है, सबको बिना देखे ऐड कर देना है। Two plus one three, three plus four seven, seven plus three ten, तो यहाँ पे टेन हमने लिख दिया।
और बोल रहा है कि जो आंसर का साइन होगा वो बड़े वाले नंबर का साइन होगा। तो इसमें सबसे बड़ा कौन सा है, फोर, और फोर का साइन क्या है, माइनस, तो माइनस। इस तरीके से याद रखना है कि सेम साइन में सभी को ऐड कर देते हैं और जो आंसर का साइन होता है इन सभी नंबर में जो सबसे बड़ा नंबर है फोर, उसका साइन होगा, ठीक है। इस तरह इसमें क्या करेंगे, सभी का साइन सेम है, सेम साइन में डायरेक्ट ऐड कर देना है, यहाँ कुछ नहीं रहता है तो इसका मतलब plus two plus one three, three plus three six, six plus four ten, और आंसर का साइन क्या हो जाएगा, बड़ा वाला नंबर का साइन, सबसे बड़ा नंबर कौन सा है, फोर, तो फोर का साइन प्लस। ये तो हो गया ऐसे। अब अगर ऐसा क्वेश्चन रहेगा minus three plus five minus two minus six plus eighteen, इस तरह का अगर क्वेश्चन रहेगा तो हम क्या करेंगे, तो इसमें भी वही फंडा अपनाना है। सेम साइन किसका किसका है, देखिए इसका, इसका, इसका सेम साइन है तो सेम साइन को ऐड कर देते हैं। Three plus two five, five plus six eleven, eleven तो लिख दिए यहाँ पे। इन तीनों में सबसे बड़ा नंबर कौन सा है, सिक्स, और सिक्स का साइन है माइनस, तो इन तीनों का डिसीजन हो गया, तीनों का डिसीजन हो गया माइनस इलेवन। अब बचा फाइव और एटीन का साइन सेम है, फाइव प्लस एटीन कितना होता है ट्वेंटी थ्री, और ट्वेंटी थ्री दोनों में किसका साइन बड़ा है एटीन का, तो प्लस ट्वेंटी थ्री। अब इन दोनों में देखिए डिफरेंट साइन आ गया। डिफरेंट साइन में हम क्या करते हैं, याद रखना है डिफरेंट साइन में सब्ट्रैक्ट करते हैं, तो ट्वेंटी थ्री माइनस इलेवन करेंगे तो क्या आ जाएगा ट्वेल्व, और इसका साइन क्या होगा, तो दोनों में बड़ा कौन सा है, ट्वेंटी थ्री बड़ा है, तो इसका साइन हो जाएगा प्लस। यानी कि Plus Minus में बस ये थ्री पॉइंट्स अगर याद है अच्छे से तो कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। क्या याद रखना है, सेम साइन हमेशा ऐड करते हैं, डिफरेंट साइन हमेशा सब्ट्रैक्ट करेंगे, बट आंसर का जो साइन होगा वो हमेशा डिसीजन लेंगे जो बड़ा वाला नंबर होगा, सबसे बड़ा नंबर, उसके साइन पे, ठीक है। अब एक क्वेश्चन हम लोग अच्छा बड़ा वाला क्वेश्चन कर लेते हैं तो अच्छे से समझ में आ जाएगा। देखिए एक बड़ा वाला क्वेश्चन करते हैं एक, जैसे यहाँ पे है minus ten plus twenty minus thirty minus forty plus sixty, इस तरह का। तो कुछ नहीं करना है, जो सेम साइन है उसको हम क्या करते हैं, सेम साइन को ऐड कर देते हैं। तो सेम साइन किसका किसका है, देखिए ये है, ये है, ये है, ये तीनों का साइन सेम है, तो इन तीनों को पहले ऐड कर लेते हैं। Ten plus thirty forty, forty plus forty eighty, यहाँ पे हमने लिख दिया एटी। बट इन तीनों में सबसे बड़ा नंबर कौन सा है, तो फोर्टी और फोर्टी का साइन माइनस है तो माइनस। उसके बाद देखिए ट्वेंटी और सिक्सटी, इन दोनों का साइन सेम है, ट्वेंटी और सिक्सटी का साइन सेम है तो इन दोनों को ऐड कर देते हैं, सिक्सटी प्लस ट्वेंटी, ये भी क्या होता है एटी, लेकिन इन दोनों में बड़ा कौन है सिक्सटी, सिक्सटी का साइन है प्लस। अब देखिए यहाँ डिफरेंट साइन में हम, डिफरेंट साइन आ गया, डिफरेंट साइन में हम लोग क्या करते हैं, सब्ट्रैक्ट करते हैं, तो 80 माइनस एटी क्या हो जाएगा ज़ीरो। तो ज़ीरो अगर आ गया तो फिर इसका साइन लिखना नहीं है, क्योंकि ज़ीरो ना तो पॉजिटिव नंबर है और ना ही निगेटिव नंबर है। ये हो गया Plus Minus का कॉन्सेप्ट, अगर थ्री पॉइंट्स को अगर हम याद रखेंगे। इसी तरह हम लोग मल्टीप्लाई का कॉन्सेप्ट देख लेते हैं, उसमें भी ऐसे ही थ्री पॉइंट्स को अगर हम याद रखेंगे तो किसी भी मल्टीप्लाई का क्वेश्चन हम आसानी से कर सकते हैं। आज एक सिक्स और सेवन क्लास का बच्चा, टेन क्लास का बच्चा, एलेवेंथ क्लास का बच्चा, तीनों बच्चा को हम Plus Minus का क्वेश्चन दिए, बस एक बच्चा सही किया होगा। और कौन बच्चा सही किया होगा आप सोचिए, क्लास सेवन का बच्चा सिर्फ सही किया, बाकी इलेवन तक का बच्चा का वही हाल था, Plus Minus भी नहीं आता है। तो ये नहीं बोल रहे कि सभी बच्चे ऐसे हैं, लेकिन Plus Minus का कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर होना जरूरी है। क्या अब हम मल्टीप्लाई का, एक बच्चा यहीं बैठा हुआ है हंस रहा है, मल्टीप्लाई कॉन्सेप्ट, मल्टीप्लाई का क्या कॉन्सेप्ट है इसको हम ध्यान से समझते हैं। मल्टीप्लाई के कॉन्सेप्ट में एक चीज याद रखना है कि सिर्फ और सिर्फ हमें माइनस साइन को ध्यान में रखना है, प्लस साइन से कोई मतलब नहीं है। मल्टीप्लाई का मतलब जैसे यहाँ पे है minus one multiply minus two multiply minus three multiply minus four, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे, हम क्या करते हैं, अगर सारे मल्टीप्लाई में है तो हम क्या करते हैं, सिर्फ और सिर्फ माइनस साइन को काउंट करते हैं और देखते हैं कितना है, वन टू थ्री फोर। अब याद रखना है कि मल्टीप्लाई के कॉन्सेप्ट में अगर माइनस साइन, कौन सा साइन, सिर्फ माइनस साइन देखते हैं हम, माइनस साइन अगर इवन टाइम्स हो, इवन टाइम्स हो, कौन सा times, even times, even times हो, तो जो आंसर होगा ना वो हमेशा पॉजिटिव प्लस में होगा। इवन टाइम्स का मतलब क्या होता है? Two times, four times, six times, eight times, यानी कि जो टू से डिवाइड हो जाए इवन टाइम्स होगा तो। और अगर ऑड टाइम्स माइनस का साइन हुआ, ऑड टाइम्स माइनस का साइन हुआ, तो जो आंसर का साइन होगा वो हमेशा निगेटिव होगा। बस ये दो पॉइंट इसमें याद रखना है। दो पॉइंट क्या याद रखना है कि अगर माइनस का साइन इवन टाइम्स हुआ, जैसे यहाँ पे फोर टाइम्स है ना, one two three four, four times minus है, मतलब आंसर तो फिक्स है, प्लस होगा। अब मल्टीप्लाई कर देंगे, वन टू जा टू, टू थ्री जा सिक्स, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर तो हम मल्टीप्लाई करके लिख दिए, लेकिन आंसर का साइन क्या होगा, प्लस। क्यों होगा? क्योंकि माइनस साइन इवन टाइम्स है, मतलब फोर टाइम्स है। तो जब भी माइनस का साइन इवन टाइम्स होगा तो उस सिचुएशन में हमेशा जो आंसर का साइन होगा वो प्लस होगा। अब एक क्वेश्चन है ऐसे, three into minus one into two into minus three into four into minus four into minus sorry three into minus one into minus two, इसमें प्लस वाले नंबर भी है और माइनस वाले भी नंबर है, तो मल्टी-, मल्टीप्लाई में टेंशन ही नहीं लेना है। मल्टीप्लाई में सिर्फ और सिर्फ हम माइनस साइन को देखते हैं और कुछ नहीं। माइनस साइन कितना है, one two three four times, four क्या है, इवन टाइम्स, और इवन टाइम्स जब भी होगा तो आंसर किस में होगा, प्लस में। ठीक है, उसके बाद कुछ नहीं करना है, डायरेक्ट सभी नंबर को मल्टीप्लाई कर दो। आंसर का डिसीजन हो गया कि प्लस होगा या माइनस, उसके बाद नंबर को मल्टीप्लाई कर देना है। थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, सिक्स थ्री जा एटीन, एटीन वन जा एटीन, एटीन टू जा थर्टी सिक्स, यानी कि थर्टी सिक्स प्लस इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। तो प्लस और माइनस में सिर्फ फाइव पॉइंट्स याद रखना है। अगर फाइव पॉइंट्स याद रख लिए तो कभी भी Plus Minus का क्वेश्चन गलत नहीं होगा। क्या था, पहला था कि प्लस में सेम साइन में ऐड करते हैं, डिफरेंट साइन में सब्ट्रैक्ट करते हैं, और आंसर का जो डिसीजन होता है Plus Minus में, वो जो सबसे बड़ा नंबर होता है उसका जो साइन होता है वो होता है। उसके बाद मल्टीप्लाई में हमने क्या देखा कि सिर्फ और सिर्फ मल्टीप्लाई में हम माइनस के साइन को काउंट करते हैं, और अगर माइनस साइन इवन टाइम्स हुआ तो आंसर हमेशा पॉजिटिव होगा, और अगर माइनस साइन ऑड टाइम्स हुआ तो आंसर हमेशा निगेटिव होगा। I hope आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा। Plus Minus आज के बाद गलत नहीं करेंगे। बड़े बच्चे हैं, छोटे बच्चे, सभी बच्चे के लिए है ये।